माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो चलते हैं न्यू रेसिपी में आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Veg Momos की रेसिपी। तो देखिए लग रहा है ना एकदम यम्मी यम्मी delicious खजूर में मैंने ये देखिए फीलिंग की है। देखिए कैसी आपको लेना है पत्ता गोभी। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ पत्ता गोभी लिया था, उसको जार में डाल के पीस लिया है। आप ग्रेटर से भी कर सकते हो। यहाँ उसको सारा पानी दाब दाब के निकाल देना है, जितना भी पानी हो, नहीं तो क्या भूनने में टाइम लगता है। तो यहाँ मैंने एक थाली में निकाल के उसका सारा पानी निकाल दिया है। यहाँ कढ़ाई में मैंने प्याज और ग्रीन चिली को लेके भून के अच्छे से पत्ता गोभी को उसमें डाल दिया है फीलिंग के लिए। फीलिंग के लिए भरना है, इसमें डाला है मैंने एक मैगी मसाला। मैगी मसाले को अच्छे से रेड चिली डालना है और डालना है आपको नमक। नमक डालने के बाद अच्छे से उसको आपको भून लेना है, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तब तक। यहाँ मैंने फीलिंग के लिए उसके लिए लेना है, देखिए मैदा लिए उसमें डाला है नमक। नमक डालने के बाद उसको पानी से अच्छे से गूंद लेना है, एक सॉफ्ट डो बना लेना है। तो यहाँ मेरा मैदा भी बनके उसकी लोई बना लेना है छोटी छोटी और छोटी छोटी पूड़ियों की तरह उसको बेल लेना है। तो ये देखिए किस तरह से momos भरते हैं, इसका यही मैंने एक सीक्रेट है। ये देखिए किस तरह से मैंने भरा है, कितने अच्छे और कितने सुंदर देखने में लग रहे हैं ना। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, प्यारा सा कमेंट और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ मैंने भगोनी में पानी रख के उसको चलनी में घी लगा के रख दिया था स्टीम करने के लिए, उसमें सारे momos को रख दिया है। ये देखिए तो ढक के मैंने पका लिए। ये मेरे momos रेडी हो चुके हैं खाने के लिए। आप चटनी के साथ खाएं, मेयोनीज के साथ खाएं या खाली भी खा सकते हैं, कोई उसमें वो नहीं है। ये देखिए कितना।